आज हम बना रहे हैं सिर्फ आलू और प्याज से पाँच मिनट में बन जाने वाला tasty nashta. तो सबसे पहले हमने एक आलू को ग्रेट कर लिया है, तीन चार बार अच्छे से पानी में वॉश कर लिया है ताकि जितना भी स्टार्च हो वो निकल जाए। और साथ में एक प्याज ले ली है जिसको बारीक लंबा काट लिया है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता और साथ में डाल देंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर बाउंडिंग के लिए। अब यहाँ पर डाल रहे हैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे नमक स्वाद के अनुसार, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और साथ में थोड़ा सा डाल देंगे ओरिगैनो। अच्छे से इन सारे इंग्रेडिएंट को मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं कोटिंग हो गई है हर जगह पर। तो अब हम इसको कवर करके 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट के बाद बैटर को चेक करेंगे। ये देखिए बैटर हमारा रेडी है। तो चलिए एक पैन ले लेते हैं। वन टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। ऑयल को चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। फ्लेम को हमने लो रखा है। यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके बैटर डालेंगे। ये देखिए इस तरीके से प्रेस करते हुए बैटर को डालिए और इसको एक शेप दे दीजिए। तो यहाँ पर फ्लेम को हम लो करके चार मिनट तक इसको पका लेंगे ढककर। तो चार मिनट के बाद अब हम चेक कर लेते हैं। हल्के हाथों से इसको चेक करिए। ये देखिए बहुत ही हल्के हाथों से हम इसको फ्लिप कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर लग रहा है इस टाइम इसका। तो चलिए अब हम इसको फ्लिप करते हैं। आप देख सकते हैं एक साइड से ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। कवर करके फिर से लो फ्लेम पर हमने इसको दो मिनट के लिए पका लिया है और यहाँ पर हमारा बहुत ही tasty aaloo pyaz ka nashta बनकर तैयार है। इसी तरीके से सारे हम आलू के पैनकेक बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।